हाँ जी गाइस, क्या हाल चाल। मेरा नाम है ऋषभ। अगर आप लोग इस चैनल के ऊपर नए आए हैं, इस वीडियो को देख के आपने क्लिक किया है, तो इस चैनल के ऊपर मैं home gym equipments या फिर fitnessaccessories का रिव्यू करता हूं। तो अगर आपको इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। और जिन लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है और वो लोग मेरी वीडियोस देखते हैं, सो बहुत बहुत शुक्रिया। बट अभी थोड़े दिनों से व्यूज़ इतने कम आ रहे हैं ना, लाइक शायद मेरे वीडियोज़ आप लोगों तक नहीं पहुँच पा रहे हैं या फिर कोई तो दिक्कत हो रही है, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए, तो आपको वीडियो नहीं पहुंच पा रही है या फिर जैसी तरीके की मैं वीडियोस बना रहा हूं आपको वो शायद पसंद ना आ रही हो, तो आपको जिस टॉपिक पे भी वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में लिख के तो जाया करिए, ताकि मुझे पता चलता रहे कि हाँ मेरी ऑडियंस मुझसे कनेक्टेड है और मुझसे कुछ डिमांड कर रही है, तो मैं वैसे ही चेंजेस भी आप लोगों के लिए कर सकता हूँ। इस वीडियो के लिए मैंने टॉपिक चुना है वेट लिफ्टिंग बेल्ट्स। आप लोग जानते होंगे कि मेरे पास वेलक्रो की वेट लिफ्टिंग बेल्ट्स दो हैं, एक तो ये एक्सट्रीम फिटनेस की है और दूसरी जो है ये प्रो वुल्फ की बेल्ट है। अब ये पाँच सौ रुपये की बेल्ट है और अमेज़ॉन पे बहुत बिकती है ये। दूसरी है प्रो वुल्फ बेल्ट और इसका नाम ही काफ़ी है प्रो वुल्फ। आपने देखा होगा आजकल इंटरनेट पे बहुत जो सीरियस एथलीट्स हैं वो लोग प्रो वुल्फ के बेल्ट्स, प्रो वुल्फ की नी स्लीव्स, प्रो वुल्फ के शूज़ सब कुछ बाय कर रहे हैं। तो ये बहुत ट्रस्टेबल ब्रांड बनता जा रहा है। तो ये जो बेल्ट है ये हल्के मटेरियल के अंदर है, बट मैं इसे एक साल से यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक एक बार भी एक्सीडेंटली खुली नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि सस्ती बेल्ट ले लिया आपने तो लिफ्ट के बीच में खुल जाएगी या फिर <clears throat> आपको वो परफॉर्मेंस नहीं देगी। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी। आज भी कोई वेट लिफ्टिंग फैसिलिटी के अंदर मुझसे पूछता है कि मेरे को एक weight lifting belt चाहिए और मेरा बजट बहुत कम है, मैं कहता हूँ ये वाली बेल्ट ले ले आंखें बंद करके, बिकॉज फोर इंच वाइड है, आप इसे कंपटीशन में भी यूज़ कर सकते हो और कंपटीशन में ये अप्रूव्ड है क्योंकि इसकी थिकनेस और इसकी जो वाइडनेस है वो सब कंपटीशन में चल जाती है। ये वाली जो बेल्ट है ये ऑब्वियसली कंपटीशन के लिए बनाई ही गई है, तो फोर इंच वाइड आपको ये बेल्ट भी मिलेगी, बट इसके अंदर आपको नियोप्रीन मटेरियल मिलेगा। इसके अंदर था EVA foam मटेरियल। नियोप्रीन एक महंगा मटेरियल है बिकॉज आप जो नी स्लीव देखते होगे यूएसआई की हो चाहे ग्राइंड गियर की हो या प्रो वुल्फ की भी नी स्लीव्स हो, सब की सब नियोप्रीन के अंदर बनी हुई होती हैं। और अगर आप पूरे इंडिया में देखोगे कोई नियोप्रीन बेल्ट, सिर्फ यही बेल्ट आपको मिलेगी, बाकी सब लोग Nylon Belts बनाते हैं। आप यूएसआई की बेल्ट देख लो, आप चाहे हैक एथलेटिक्स की देख लो, कोई भी वेलक्रो बेल्ट देख लो जो कि वेट लिफ्टिंग के लिए बनाई गई है, वो नाइलॉन मटेरियल यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? बिकॉज वो थोड़ी ज़्यादा ब्रीथेबल रहता है, थोड़ा कॉस्ट इफेक्टिव रहता है और उसकी थिकनेस थोड़ी कम रहती है। ये मुझे थोड़ा चीज़ खटकती है बिकॉज इसकी थिकनेस एट एम एम की है, वो फाइव एम एम थिकनेस की बेल्ट्स बनाते हैं। अब अगर आप लोग मुझसे पूछोगे कौन सी बेल्ट मुझे लेनी चाहिए, देखिए मैं तीसरी बेल्ट को रिकमेंड नहीं कर सकता बिकॉज मैंने अभी तक वो यूज़ करके नहीं देखी है। इन दोनों में से कौन सी बेल्ट आपको लेनी चाहिए? तो अगर आपने मेरा प्रो वुल्फ बेल्ट का रिव्यू नहीं देखा है तो उसके अंदर मैंने लास्ट में आपको कंपेयर करके भी बताया था मटेरियल के बारे में कि EVA foam बेटर है, नाइलॉन बेटर है या नियोप्रीन बेटर है।
अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, देख कर आइए, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, लंबी वीडियो है। इस वीडियो को मैं ज़्यादा खींच नहीं रहा हूँ, मैं क्रिस्प रखूँगा, पॉइंट टू पॉइंट रखूँगा। देखिए, सबसे पहले ये जो EVA foam की बेल्ट है, पाँच सौ रुपये की होने की वजह से इसके अंदर आपको क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी थोड़ी कम ही मिलेगी। इसका वेलक्रो धीरे धीरे ढीला होना स्टार्ट हो गया है, तो अगर आप इस बेल्ट को खरीदते हो तो एक्सपेक्ट कीजिए छः से एक साल के अंदर इसका वेलक्रो ढीला हो जाएगा, तब आपको ये बेल्ट को रिप्लेस करना पड़ेगा। बट EVA foam जो होता है वो एक अच्छा मटेरियल है, ब्रीथेबल मटेरियल है, ओडरलेस है, साथ ही में बायोडिग्रेडेबल भी है। तो पाँच सौ रुपये में इससे बेटर बेल्ट आपको नहीं मिलने वाली। थोड़ी चीज़ों से आपको यूज़ टू होना पड़ेगा, जैसे कि ये जंग खा चुकी है, इसका हैंडल एंड इसका वेलक्रो थोड़ा ढीला हो जाता है, बट आज तक कभी निकला नहीं है, तो बहुत अच्छा सपोर्ट देता है। तो EVA foam belts good compression recovery देती हैं, आपको काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलेगा इन बेल्ट के साथ। इनफैक्ट मैं आपको पहन के ही दिखा देता हूँ। जब आप इसको पहन के ब्रेसिंग करोगे तो आपको अच्छा कोर सपोर्ट भी मिलेगा। वेलक्रो का आपने देखा कितना हार्ड वेलक्रो था, एंड सी ब्रेस करके दिखाता हूँ। ये दिक्कत होती है कभी कभी, ये बेल्ट ना थोड़ी सी एक्सपेंड करती है। मैंने आपको बताया ना, ये इसके अंदर आपको कंप्रेशन रिकवरी अच्छी मिलेगी। आपको चटर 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 सी आवाज़ आ रही होगी, तो थोड़ी एक्सपेंड करती है बेल्ट। एंड EVA foam आपको थोड़ा सा लाइट मटेरियल लगता ही है। अब आते हैं मैं हमारी दूसरी बेल्ट की तरफ, जो कि प्रोवुल्फ की बेल्ट है। अगर आपका बजट है तो ये बेल्ट की तरफ आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ब्यूटीफुल बेल्ट है और यहाँ पे इन्होंने अच्छे तरीके से लिखा भी है प्रोवुल्फ। इस बेल्ट को भी मैं आपको पहन के दिखाता हूँ। सी दिस, आपने वेलक्रो की आवाज़ सुनी, <laughs> वेलक्रो बहुत स्ट्रॉन्ग है। और ये जो बकल है ना, इसको आपको ऐसे ही यूज़ करना है, इसके अंदर से निकालना है। इसका फ़ायदा ये होता है, अगर आप इसका स्ट्रैप ना भी लगाओ ना, तब भी ये बेल्ट खुलने नहीं वाली है। तो इसका जो सेल्फ लॉकिंग मैकेनिज्म है ना, ये बहुत काम आता है। अगर आपका ये स्ट्रैप खुल गया या आपने सही से नहीं लगाया, तो ये जो बकल है इसको बेल्ट का स्ट्रैप को छोड़ेगी नहीं। निकालने के लिए आपको जस्ट इस बकल को ऊपर की तरफ खींचना है एंड आपका स्ट्रैप धीरे धीरे रिलीज हो जाएगा। नियोप्रीन मटेरियल के बारे में मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, क्यों इन्होंने नियोप्रीन मटेरियल यूज़ किया है। Because ये बेल्ट की जो थिकनेस है वो बढ़ा सके। जो Nylon Belts आपको जितनी भी मार्केट में दिखेंगी वो सबके सब फाइव एम एम की हैं, बट ये बेल्ट की थिकनेस आपको एट एम एम की मिलती है। अब फेडरेशन ने लिखा नहीं हुआ कि कितने एम एम की थिकनेस वाली बेल्ट्स ही हम अप्रूव करेंगे अगर आप कंपटीशन भी खेलते हो तो, बट फोर इंच वाइड है तो इस बेल्ट को आप कंपटीशन में पहन के जा सकते हो और यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा थ्री एम एम थिकनेस मिलती है किसी भी नॉर्मल नायलॉन या EVA foam belt के कंपैरिजन में। बट साथ ही में ये belt good thermal and moisture insulation की तरह भी काम करती है। अगर आपने इस बेल्ट को गर्मी में पहन लिया ना तो ये हीट को रिलीज़ होने नहीं देती है। तो आपके जो वेस्ट के एरिया पे है, लंबे टाइम तक अगर आप इस बेल्ट को पहनोगे तो पसीना पीछे छूट जाता है। नाइलॉन मटेरियल और EVA foam मटेरियल दोनों मटेरियल काफ़ी ब्रीथेबल रहते हैं, यही उनका फ़ायदा है। बट ये बेल्ट ज़्यादा एक्स्ट्रा थिक भी मिलती है और इतनी ज़्यादा एक्सपेंड भी नहीं होती जब आप इसके ऊपर बहुत ही हार्ड कोर से ब्रेसिंग करते हो। तो सारे मायनों में ये बेल्ट अच्छी है, नाइलॉन मटेरियल से बेटर है neoprene material. Good thermal insulation भी आपको नियोप्रीन बेल्ट्स में ही मिलेगा। सो गाइज, अगर आप लोग मुझसे पूछोगे इन तीनों मटेरियल में से जो मैंने आपको बताए, EVA foam, nylon and neoprene, इन तीनों में से कौन सा एक बेस्ट मटेरियल है और मैं आप लोगों को कौन सा रिकमेंड करूंगा। देखो, नाइलॉन बेल्ट्स और नियोप्रीन बेल्ट्स सस्ती नहीं आती हैं, नियोप्रीन भी 1500 की आएंगी और नाइलॉन भी 1500 की आएगी। इन दोनों में से अगर आप लोगों के पास चॉइस है तो मैं कहूँगा कि नियोप्रीन बेल्ट ले लो, और जो कि पॉसिबली यही बेल्ट आपको लेनी चाहिए। इसमें आपको एक अच्छा क्वालिटी का बकल मिल जाएगा जो कि रस्ट नहीं करेगा इसकी तरह, साथ ही में वेलक्रो अच्छा मिल जाएगा और सेल्फ लॉकिंग मैकेनिज्म मिल जाएगा बेल्ट के अंदर। और ये बेल्ट सस्टेनेबल भी है, मीन्स आप इस बेल्ट को दो साल तक या उससे भी ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। बट अगर आप लोगों को क्वालिटी पे इन्वेस्ट करना है और आप लोगों ने सोचा कि यार EVA foam छोड़ के नाइलॉन ले लेते हैं एक बार, और नियोप्रीन तो आप कह रहे हो कि ज़्यादा स्वेट प्रोड्यूस करेगा और गर्मी में गर्मी आई नहीं है तो गर्मी भी ज़्यादा लगेगी, तो नाइलॉन की एक बात और बता दूं, थिकनेस में वो कम है और जितनी ज़्यादा थिकनेस आपको मिलती है वैसे ही सपोर्ट, कोर सपोर्ट भी आपको मिलता है। तो I think five M M का सपोर्ट और एट एम एम का सपोर्ट डिफरेंट फील होने वाला है एट द सेम प्राइस. तो आप ज़्यादा पहनिए मत, देखिए आपको लिफ्ट करने जा रहे हैं, पंद्रह से तीस सेकंड में आपकी लिफ्ट कंप्लीट हो जाएगी। अब ये बेल्ट उतार के रख दीजिए, आपको पसीने नहीं आएंगे। So the choice is yours, I leave the decision up to you. आपको कोई भी मटेरियल के अंदर बेल्ट चाहिए, सबकी बेल्ट की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, including these two belts also. आप कोई भी बेल्ट अपने लिए परचेज कर सकते हो। आप कौन सी बाय करने वाले हो कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के जाइएगा, और continue watching our videos like this. आप अपना सपोर्ट देते जाइए और हम ऐसी ही वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। Thank you guys for watching this video, bye bye.